हेलो फूड़ीज, वेलकम यो वाल इंट्विस्टेट, आज हम बनाने वाले हैं लेट्स नाचो विद मैंगो साल्जा बाइ टीना सुक्वाणी, यह बहुत ही अच्छी रेसिपिय हैं कि इसको बहुत पसंद आती है, आज हम बनाने के लिए नाचो सबसे पहले एक बेकिंग ट्रे ले लेंगे, उसपे बटा पेपर लगा देंगे, और उसके ओपर हम स्प्रेट कर देंगे हमारे नाचो जो की मार्कित पर एजी ली अवेलेबल हो जाते हैं, आप को इसे भी ब्रैंड का नाचो पर चेस कर सकते ह इसके बाद हम इसमें डालेंगे, हमारी कैप से कम चोटा चोटा चॉटा चॉटा करके, इसको भी अच्छे से, हर जगे पर, क्योंकि ये बहुत फ्लेवरफुल होती है, तो अच्छा सा फ्लेवर रहते हैं, ये तीना मिक्स होगे, और इसके बाद हम जाबके घरमे अविले अच्छ से स्प्रिंखल करके, फिर हम क्या करेंगे, इसके बाद हम डाल देंगे इसमें हमारी ओर्रिगानो सीजनें, जो कि एजीली मार्केट में अविलेबल होती है, आप कहीं सभी परचेस कर सकते हैं, नहीं से और आप और इगानो भी डाल सकते हैं इसमें, तो पास्ता मिक की लिए यह हम लेंगे एक चीस być and यह चीज क्यों को को हम अच्छे से हर जचेगे कर देंगे आप चाहें तो इसको बेख भी कर सकते हैं आप चाहें तो इसको ऐसे ही मैं कर सकते हं अपने सके अगर वह पा रहें और अगर आप चाहते हैं कि जैसे आपको बास OTG नहीं है या माइक्रोवन नहीं है तो आप इसको घर पे बाटी का ओवन होगा या गया संदूर होगा अब उसमें भी इसको बेग कर सकते हैं तो हम बेग करेंगे इसको 180 लिग रीग और ये बस 7-8 मिनिट के लिए बेग होगा साथ मसाथ हम इसके लिए मैंगो सालसा बना लेते हैं जिसके लिए जाएगा मैंगो मैंने केसर आम लिया है इसमें मैंने डाला है टमाटर हरी मिर्च और धनिया थोड़ा सा इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा था ये ट्रेंडिंग सालसा है अभी का फुदीने की पतियां भी ढाल देंगे और ये ब यह बिल्कुल मिक्स करके रेडी है क्योंकि इसमें अपने एक मिठास हैं मैंगो की टामाटर की खटास हैं प्याच का हलका सा मीठा बने कोरियांडर का फ्रेश प्रेश लेवर है तो इसमें कुछ डालने के जरुवत नहीं है तो इसको यह रेडी है अब इसको हम बोल में एक V глаза बाइस बिल्कुल बेक होके रिस्पी रेडी होंगे माइकरोन नम नाचोर है तो बा味 को प्रेज करेंगे अब जाते हैं अचे सको और डाल सकते हो, अगर आप मियोनीज को स्किप करना चाहो तो स्किप भी कर सकते हो, मैंने इसको चीजी बनाने के लिए मियोनीज दाली है और ये अपसर्फ करने के लिए रेडी है, फ्लेवर ओसम है, ज़रूर ट्राइ करना ये रेसिपी, थैंक्स और लॉट, आप मेरे चानल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, और वेट करिए, बहुत अच्छी अच्छी रेसिपीज ओन दे वे हैं, थैंक्यू